सोंबार की मधराती दुकान का ताला तोर दो युवक आये दुकान को लूटने नहीं पता था लगे हैं CCTV कैमरे उनके दुस्क्रित हो रहे हैं इसमें क्या विध्यापती नगर थाना छैतर के बजरंगी चोक स्थित, सुधा हांटर दुकान से ताला तोर कर चोरों ने किया हजारो रुपे की समान की चोड़ी नमस्कार मैं संजी वड़ आप देखने हैं दृ스टी न ही बद्द्यापती धाम द्रिश्टिनीज बिद्याप्ति धाम मेरे दुकान के अंदर जहाख कर देखा तो पैकि मेरे दुकान के जारे के सामान सहीत CCTV के वाईफाई चाती गरस्त कर दिया गया घटना को करीब 27 मिनट में अंजाम देकर आजानी से चोरुन रफुज्यकर हो गया उक्त द्रिश्य वेवसाई राजेस कुमार के दुकान में लगे सिसीटी कैमरे में कैद हो गया जिसको लेकर राजेस कुमार ने सिसीटी वाले फोटो को मुबाइल में उतार कर अगल बगल के लोग को दिखाया तो पता चला की उक्त युबव बिद्यापती परखंड के ही मरवा गोपालपूर निवासी मुन्ना भगत के पुत्र अंकित कुमार के रूप में पहचान की गई वहीं दूसरे युबव की पहचान निवज संकलन करते वक नहीं हो पाई थी वहीं इस पुड़े मामले को लेकर बैवसाई राजेस कुमार्ण बिद्यापती नगर ठाना परभारी को आवेदन देकर नियाई के लिए गोहार लगाया है गौरतलवों की इस से पहले भी इसी सुधा कॉर्ण दुकान से पिछले वर्स सितंबर मामे भी इस तरह की घटना हो चुकी है जिसका उद्भेदन नहीं हो पाया था मामले की जनगाई पाकर ठाना परभारी फिलोज आलम ने पीरिक बैवसाई की यह ककर आश्वासन दिया की जल्द ही मामले का उद्भेदन करकर दोसियों की उपर सक्त से शक्त कारवाई की जाएगी दिरोड को ओठ शमस्तिपूर बिहार इसकिन पर चल ले हैं तस्वीरों को ध्यान से देखे यही दो दरिंदे हैं जिन्होंने राजेस कुमार बैवसाई की दुकान में सोंबार की मद रातरी ताला तोर कर दस से पंदरा हज़ार रुपे की समान लूट कर रफु चकर होगे ये कुछ तस्मीरे अब देखिए चोरों ने किस तरह से घटना को अंजाम दिया और सतर मिनिट के अंदर दुकान का समान लूट कर किस तरह से फरार हुआ खलाकि दुकान में बहुत सारे समान थे जिनको ले जाने में ये चोर और सक्षम रहे हैं और जितना बन सके हैं ये दोनों से उतने समान को बटोड कर लेते जाते हुए का एक दिर्श्री जब इनका नजर CCTV कैमरे जो दुकान के अंदर में लगे उस पर पड़ता है तो किस तरह से उस कैमरे को भी डिसकनेक्ट कर दिया जाता हुए उस तस्मीरे भी इस कैमरे में कैद होते हुए नजर आ रहे हैं साप तस्मीर आप देख पा रहे हैं यही युवक सातिर युवक है दोनों युवक का इस घटना में हाथ हो गई दृष्ट को अंदर तक जरूर देखे जो तस्मीरे आप देखे है किस तरह से युवक सान को लेकर रफू चकर होते हुए नजर आ रहे हैं साथ में सीसी टीवी में लगे वाइफाई और दो कमरे को भी छती ग्रस्त करकर रफू चकर हो गया य एस आई रंजीत कुमार घटना असतर पहुंचको अनिविस्टिकेशन करते हुए नजर आ रहे हैं साथ तस्वीरे आप देख पाड़े हूं क्या कैसल चुरी हुआ है समान अभी पूरा अकलन नहीं कि हैं साथ लेकिन दसवाजार पर काई यहोगा मिनिम्म वंदाज क्या सब समान था समान सब्सें होडिक्स बरावरा था और जो इसे ब्रजनी गन्दा मतलब जो भी विश्टित करती था नहीं सब्सक्राइब है कि इसमें राता है किसमें राता है उस दुकान नहीं पूटा उच्छान में आया के ने सीचीटीव फोटेज के अधार पे बहुत लोगों को दिखाए लेकिन पहचान में नहीं आये हैं आगे देखते हैं क्या है थाना को शुचना दिये हैं यह जरूर शुचना दिये हुए है और आदे पन्दा आपको कैसे पता चला गए चवरी की घटना के बारे में सुबह यह बगल वाले चाहे दुकान मुकेश कुमार है यह हमको को पून की यह ठीक है और एक आत्मी और है जो मेरे घर पे पहुंचे हुए जो आपके दुकान में प्रवेश किया था दो नहीं तो पर इसका दो इसका दो पर बारा गया है अचे मेंदर्वाजा काही त्हार बारा गया है जो तो यहीं से टोरागया पता बाराजा है और कैमरा तो तोर के लिए ही गया ठीक है लेकिन उगरासा यहीं पर जिस्ते तोरा आया हूँ जो वीडियो में भी असपस्ट है वो चीज़ यहीं है क्या नाम है आपका राजस कुमार साथ